नमस्कार, स्वागत है आप सभी का News18 मध्य प्रदेश छत्तीसगढ़ देख रहे हैं आप। मैं हूं अपर्णा मौजम। वक्त हो गया है मध्य प्रदेश की Maha Debate का। आज बात उस मुद्दे की जो आपसे जुड़ा हुआ है, Paper Leak. जी हां, नीट परीक्षा को लेकर जोरदार हंगामा हुआ, जांच में गड़बड़ियां भी मिली हैं, लेकिन अब मोहन सरकार प्रदेश में Paper Leak पर नया कानून लाने की तैयारी में है। नीट परीक्षा में गड़बड़ी और यूजीसी नेट 2024 परीक्षा स्थगित होने के बाद केंद्र सरकार की सख्ती के बाद मध्य प्रदेश की मोहन सरकार भी Paper Leak के खिलाफ सख्त एक्शन मोड में आ गई है। Paper Leak को रोकथाम के लिए मध्य प्रदेश सरकार सख्त कानून लाने जा रही है। सरकार के नए कानून पर सियासत भी शुरू हो गई है। इसे लेकर नेता प्रतिपक्ष उमंग सिंघार ने सरकार को घेरा है। MP में Paper Leak अब नहीं खैर, नए कानून की तैयारी, जुर्माना, सजा है भारी।
यह भारतीय जनता पार्टी की सरकार है, पारदर्शिता वाली सरकार है और कोई भी अगर छात्रों के हिस्से खिलवाड़ करता है तो उसको बख्शा नहीं जाएगा।
नया कानून ड्राफ्ट तैयार, कितना होगा कारगर?
कानून बनाना एक बकवास है। मैं तो ये कहता हूँ कि जो जहाँ से गंगा बहती है सबसे पहले वहाँ पर आपको वहाँ का पानी साफ करना पड़ेगा।
नेता प्रतिपक्ष उमंग सिंघार जी, जिनका काम कानून बनाने में मदद करना है, वो अपराधियों के विरुद्ध इन कानूनों को नहीं बनाने की सलाह दे रहे हैं। वे अपराधियों की मदद क्यों करना चाहते हैं?
Paper Leak के मामले में मध्य प्रदेश सरकार अब सख्त कानून लाने की तैयारी में है। इसको लेकर प्रदेश सरकार ने तैयारी कर ली है। बताया जा रहा है कि नए कानून का ड्राफ्ट तैयार कर विधि विभाग के पास भेजा गया है। अब देखना होगा नया कानून Paper Leak पर कितना कारगर होगा। आज मध्य प्रदेश की Maha Debate में चर्चा इसी पर। मसला बड़ा है, ऐसे में कानून पर सवाल उठना भी लाजमी है, क्योंकि कानून का पालन भी तो होना चाहिए। सिर्फ कानून बना देने से और कानून का पालन ना कर पाने से भी कोई फायदा नहीं होगा। कानून बनना चाहिए तो कानून का इंप्लीमेंटेशन भी होना चाहिए। इन सभी सवालों के जवाब हम लेंगे आज Maha Debate में। मेरे साथ खास मेहमान जुड़ेंगे, लेकिन सबसे पहले Maha Debate के सवाल क्या है उन सवालों को देख लेते हैं। पहला सवाल रहेगा, नया कानून बन जाएगा, कितना कारगर होगा? दूसरा सवाल रहेगा, क्या सख्ती से हो पाएगा कानून का पालन, क्योंकि कानून ये ऐसा तो नहीं कि पहले नहीं थे, पहले से भी रहे हैं। तीसरा सवाल रहेगा, सियासत जोरदार, क्या कस पाएगी नकेल? खास मेहमान जो जुड़ गए हैं मेरे साथ, उनका परिचय आपसे करवा देते हैं। कांग्रेस के प्रवक्ता हैं विवेक त्रिपाठी जी, बीजेपी नेता हैं सुरेंद्र शर्मा जी, तनुज दीक्षित जी हैं, वकील हैं सुप्रीम कोर्ट के, और साथ ही वरिष्ठ पत्रकार हैं शरद जोशी जी। पहले तनुज जी, मैं आपके पास आ रही क्योंकि मसला कानून का है। जो ये नया कानून, सख्त कानून बनाने की बात कही जा रही है, कितना सख्त आपको नजर आ रहा है?
जी।
जो ड्राफ्ट को लेकर जानकारी सामने आई है कि जुर्माना लगेगा, प्रॉपर्टी अटैच की जाएगी।
जी। देखिए अपर्णा, अभी जैसे कि सभी को पता है नीट के पेपर्स हाल ही में यूजी के लीक का एक कांड सामने आया है। सीबीआई ने काफ़ी जगह पे गिरफ्तारियां भी करी है देश भर में। उसके बाद यकायक एक देश में नया कानून आता है रातों रात, जिस कानून का नाम है the public examination prevention of means act 2024। तो ये जो कानून देश भर में, जिसका बिल जो है फरवरी में पास हुआ था और हाल ही में अभी कानून को जो है पूरे देश भर में लागू किया गया है। ये विशेष रूप से Paper Leak जैसी जो घटनाएं होती हैं इन्हीं को कंट्रोल करने के लिए बनाया गया एक कानून है जो कि राष्ट्र भर में लागू होता है। लेकिन उसके बावजूद जो ये गजट नोटिफिकेशन आता है उसके बाद राज्य सरकारों को अपने कदम उठाने पड़ते हैं और राज्य सरकार अपने स्तर पे कानून को अपने अनुरूप ढाल करके उसी बिल को अकॉर्डिंग, जो बिल के अंदर एक्ट के अंदर प्रावधान है उसके अकॉर्डिंग उसमें सजा के भी प्रावधान रख सकती है। जी अपर्णा।
जी ठीक है, तो आप मान रहे हैं कि एक सख्त कानून होगा?
निश्चित रूप से सख्त कानून होगा, क्योंकि आप एक चीज देखिए, अभी तक जो सेंट्रल में जो बिल आया था, बिल आने के बाद में जो प्रोविजन, ये जो एक्ट आया है the public examination prevention of means act 2024, इसके अंतर्गत सिर्फ पांच एजेंसीज की एग्जाम्स आती हैं, जैसे यूपीएससी है, एसएससी है, रेलवे बोर्ड की एग्जाम्स है, आई, आईबीपीपी है। इसके अलावा हम अगर देखें तो एनटीए, नेशनल टेस्टिंग एजेंसी की जितनी भी एग्जाम्स है, तो अभी इसमें जो अदर एग्जामिनेशंस हैं, स्टेट पब्लिक कमीशंस हैं या अदर कोई इस टाइप की जो राज्य सरकार स्तर की जो भी कोई परीक्षाएं होती है वो इस कानून के दायरे से फिलहाल बाहर है। तो मुझे लगता है निश्चित रूप से हर राज्य को एक कदम आगे बढ़ाना पड़ेगा ताकि इस तरीके के छात्रों के भविष्य के साथ खिलवाड़ ना हो सके।
जी
जी
ठीक है शरद जी, आ, जो मामले सामने आए हैं, छात्रों के भविष्य की बात तो हर पार्टी करती है, इस पे सियासत भी जोरदार हम देखने को हमें मिलती ही रहती है, लेकिन अब सरकार एक कदम आगे बढ़ा रही है सख्त कानून को लेकर, लेकिन कई छात्र ऐसे हैं बड़ी संख्या में जिनका भविष्य अभी भी उसके आगे क्वेश्चन मार्क लगा हुआ है। नए कानून की दिशा में क्या अभी फिलहाल ये बातें इसलिए कि मामला जो आक्रोश है वो दब जाए, या वाकई सकारात्मक पहल मानकर विपक्ष को भी इसमें साथ आना चाहिए?
बिल्कुल, जो सख्त कानून बनाया जा रहा है, इसका स्वागत होना चाहिए। और जहाँ तक कानून के क्रियान्वयन का प्रश्न है, इसके लिए एक सर्वदलीय कमेटी बनाना चाहिए जो कानून के क्रियान्वयन की निगरानी भी रखे, साथ ही उसमें जो खामियां हैं उसको ठीक भी करे और जिन छात्रों के साथ अन्याय हुआ है उनको न्याय मिले, इस दिशा में पहल करना जरूरी है। केवल आलोचनाओं से काम चलना नहीं है, क्योंकि यह मामला बड़ा गंभीर है, छात्रों के भविष्य से जुड़ा हुआ है और भावी पीढ़ी दिशा भ्रम हो रही है इस कारण, और कई परेशान है छात्र आत्महत्या कर रहे हैं कि जिन्होंने परीक्षाएं दी उनके रिजल्ट रोक दिए गए और जिन्होंने प्रतियोगी परीक्षा के लिए पूरी तैयारियां की थी उनको इसमें सफलता नहीं मिली। ऐसी स्थिति में छात्रों में जो एक निराशा का भाव है, उस निराशा का भाव को देखते हुए पक्ष विपक्ष दोनों को ताकत से एकजुट होकर इसमें इसमें इसकी खामियों को, इसमें जो गलतियां हुई है उनको और जो दोषी है उनको दंडित करने के लिए संयुक्त प्रयास करना होंगे। केवल आलोचना से काम नहीं चलेगा। ये बड़ा गंभीर मामला है, क्योंकि मुख्य प्रदेश के मुख्यमंत्री मोहन यादव जी विद्यार्थी नेता रहे हैं, उन्होंने विद्यार्थी परिषद का काम भी किया और उन्हें इस बात का अंदाज है कि छात्रों के साथ कितना यदि कोई गलत होता है तो छात्रों का भविष्य किस प्रकार से बिगड़ सकता है।
हम्म
इसलिए आवश्यक है कि उनको इसमें मदद करना चाहिए।
ठीक है, विवेक त्रिपाठी जी, अब क्यों विपक्ष को सरकार की मंशा पर सवाल है?
देखिए, निश्चित ही जिस तरीके से नीट जैसी प्रतिष्ठित परीक्षा में घोटाला हो जाता है और केंद्रीय मंत्री मानने को ही तैयार नहीं कि कोई घोटाला हुआ है, पूरी भाजपा उस पर पर्दा डालने पर लग जाती है। मध्य प्रदेश में व्यापम महाघोटाला, नर्सिंग महाघोटाला, डीमेट महाघोटाला, पटवारी भर्ती परीक्षा में धांधली का पूरा शतक लगाने के बाद, घोटालों का शतक लगाने के बाद में मध्य प्रदेश की भाजपा सरकार जागी है। आज 21 साल से मध्य प्रदेश में भाजपा की सरकार है और 21 साल में भाजपा की सरकार के संरक्षण में जिस तरीके से शिक्षा माफिया फला फूला है, आप अंदाजा लगाइए, यहाँ कागजों में कॉलेज खोल दिए जाते हैं, नर्सिंग कॉलेज खोल दिए जाते हैं, चार चार साल तक छात्र फीस जमा करते हैं, परीक्षाएं नहीं होती है। जब छात्र संगठन शिकायत करता है, माननीय न्यायालय संज्ञान लेती है, सीबीआई की जांच होती है। शिक्षा माफियाओं के हौसले इतने बुलंद है कि वो सीबीआई खरीद लेती है, मध्य प्रदेश में आके सीबीआई तक बिक जाती है। तो निश्चित ही कानून बनाने से काम नहीं चलेगा, कानून का कड़ाई से पालन होना चाहिए। कानून बना दिया सरकार ने, क्या सरकार ने अभी तक तत्कालीन जिम्मेदार एक भी वरिष्ठ अधिकारी या तत्कालीन मंत्री को पूछताछ के लिए बुलाया कि आपके नाक के नीचे इतना बड़ा नर्सिंग घोटाला होता रहा, आपने उसकी सुध क्यों नहीं ली? कागजों में कॉलेज खुलते रहे, आपने उसकी सुध क्यों नहीं ली? मध्य प्रदेश में शिक्षा व्यवस्था की हर सीढ़ी पे, चाहे वो स्कूली शिक्षा की बात करें, चाहे उच्च शिक्षा की बात करें, चाहे तकनीकी शिक्षा की बात करें, हर शिक्षा के क्षेत्र में भ्रष्टाचार और माफियाओं का बोलबाला है। भ्रष्टाचार के सारे कीर्तिमान तोड़ चुकी है मध्य प्रदेश की भाजपा सरकार और मध्य प्रदेश की शिक्षा व्यवस्था ने देश में मध्य प्रदेश के छात्रों को शर्मसार करने के लिए मजबूर कर दिया है। आज मेधावी छात्र जब मध्य प्रदेश से बाहर जाता है तो उसको बोला जाता है कि आप तो व्यापम के प्रदेश से आते हैं, आप उस प्रदेश से आते हैं जहां शिक्षा की दुकानें लगती है, जहां डिग्रियां बेची जाती है, जहां नौकरियां बेची जाती है, वहां इस तरीके का जब कानून बनता है तो निश्चित ही कानून कौन बना रहा है?
ठीक है,
स्कूली शिक्षा विभाग बना रहा है। ये कौन सा स्कूली शिक्षा विभाग है जो दसवीं बारहवीं की बोर्ड परीक्षा में नकल तो रोक नहीं पा रहा, ये एक करोड़ रुपए जुर्माना और दस साल सजा का कानून बना रहा है। तो सबसे पहले खुद में परिवर्तन करने की आवश्यकता है। आज शिक्षा माफिया जिस तरीके से पूरे सिस्टम में जड़ें जमा चुका है।
ठीक है सुरेंद्र शर्मा जी, कांग्रेस कह रही है गिरेबान में झांकिए, और उमंग सिंघार ने तो कहा कि गंगा जहां से बहती है पहले तो पानी वहां साफ कीजिए ना, नीचे बाद में आइएगा।
देखिए, कुछ तो लोग कहेंगे लोगों का काम है कहना, नेता प्रतिपक्ष भी सरकार का एक हिस्सा है, इस बात को भूल गए हैं। कांग्रेस का काम तो विरोध करना ही है, और मैं तो कहता ही हूँ कि सरकार का विरोध तो करते हैं सभी, यह विपक्ष का काम है। तुम सरकार के साथ छात्र हित में चलो तो कोई और बात है, आप सरकार के साथ कानून में कैसा अच्छा कठोर कानून बनना चाहिए, कैसे छात्रों का भला होना चाहिए, कैसे परीक्षा में नकल रुकना चाहिए, कैसे Paper Leak रुकना चाहिए, इस मामले में कांग्रेस को आगे आकर सरकार को सुझाव देना थे। केवल विरोध करने के लिए विरोध करना ये ठीक नहीं है। आदरणीय शरद जी ने मोहन यादव जी के उल्लेख किया, मोहन जी छात्र नेता रहे हैं, मैंने उनके साथ अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद में काम किया है। मैं आपको एक संस्मरण सुनाता हूँ। आदरणीय राजनाथ सिंह जी उत्तर प्रदेश के शिक्षा मंत्री थे, उस कार्यक्रम में मोहन यादव जी भी थे, मैं भी था। राजनाथ जी उस समय उत्तर प्रदेश नकल के लिए बदनाम था। राजनाथ जी ने कहा कि मैं ऐसा कानून बनाऊंगा कि लोग कहेंगे मैंने राजनाथ सिंह के जमाने में बोर्ड की परीक्षा पास की है। तो निश्चित तौर पर मोहन यादव जी जो कानून ला रहे हैं, इस प्रकार का कानून बनेगा कि जो कोई इसको तोड़ने की सपने में भी नहीं सोच सकता, और तोड़ा तो उसके खिलाफ इतनी कठोर कार्रवाई होगी कि उसकी पुश्तें याद करेंगी।
नहीं, कड़ा कानून आप बनाने जा रहे हैं, कोई इस पर सवाल नहीं उठा रहा है, लेकिन कड़े कानून के दायरे में सिर्फ छोटी ही मछलियां आएंगे या मगरमच्छ भी फंसेगा?
नहीं जी, सवाल उठाया है, कानून बनाने के पहले कांग्रेस ने विरोध किया है। मूल बात यह है, आप ये कहते हैं कि आप कानून बना रहे हैं इसमें जो ठीक, बिल्कुल अपर्णा जी, बिल्कुल जी, अपर्णा जी, जो भी दायरे में आएगा, जो भी दायरे में आएगा, जो जो भी दायरे में आएगा, मछली होगी, मगरमच्छ होगा, केकड़ा होगा, कछुआ होगा, जो कानून तोड़ेगा, जो कानून के साथ खिलवाड़ करेगा, सरकार उसके खिलाफ कठोरता से कार्रवाई करेगी।
नहीं ठीक है, विपक्ष ने तो सवाल उठाया है, लेकिन एक सवाल मेरा भी है ना, मेरा सवाल तो यही है, शार्क आएगा कि नहीं आएगा इस कानून के दायरे में? जी शरद जी, यहाँ पर मैं आपके पास आ रही हूँ क्योंकि ये जो मंत्रियों पर सवाल उठे कि मंत्रियों के नाक के नीचे ही सब कुछ घोटाला हुआ है, सवाल ये उठा कि दस्तखत तो मंत्री नहीं उस कागज पर किए होंगे, लेकिन आप और हम बखूबी जानते, सभी जानते हैं कि कितने ही कागज कंसर्न डिपार्टमेंट के मंत्री पढ़ पाते होंगे, वो तो उनके अधिकारी हैं जो बताते होंगे, ब्रीफ देते होंगे और फिर वो साइन करते होंगे। तो ऐसे में जो सवाल उठ रहे हैं मंत्रियों की गिरफ्तारी को लेकर कि वो भी जांच के दायरे में आए, उन पर भी कार्रवाई होनी चाहिए, उन सवालों को आप कितना वाजिब देख रहे हैं और क्यों ऐसा होना चाहिए?
सर, आपकी आवाज नहीं आ रही है।
भी वर्ग हो,
जी।
इस वर्ग, इस जो कानून के क्रियान्वयन में यदि कोई शिकंजा किसी भी व्यक्ति पर कसता है, चाहे वो मंत्री हो, अधिकारी हो या किसी भी प्रकार का उद्योगपति हो, शिक्षा माफिया हो, सभी पे इस पे अंकुश लगना चाहिए। और यह कौन करेगा? क्योंकि अधिकांश कॉलेज, जैसा कि अभी बताया गया है कि अधिकांश कॉलेज है जिनमें काफ़ी गड़बड़ें हुई हैं और इनमें कांग्रेस के ज़माने में भी हुई है, बीजेपी के ज़माने में भी हुई है। और ये अधिकांश कॉलेज अधिकांश कॉलेज नेताओं के हैं और नेताओं के कॉलेजों में ही अधिकारियों और नेताओं के गठजोड़ से सारी गड़बड़ें हुई हैं। और केवल मध्य प्रदेश इसके लिए बदनाम नहीं है, सारे देश में जहाँ जहाँ भी शिक्षा माफिया हावी है वहाँ पर इस प्रकार की गड़बड़ियाँ हैं। कुछ चीज़ें उजागर हो जाती है और कुछ चीज़ें उजागर नहीं होती है। ये तो मध्य प्रदेश में उजागर हुई, इसलिए इस प्रकार का पूरा मामला हुआ है।
हम्म
लेकिन इस मामले में बड़ी गंभीरता से विचार करना चाहिए और मेरा तो विपक्ष के साथियों से भी ऐसा कहना है कि वह खुले विचारों से इस बारे में विचार करें और अगर आपस में ही लड़ते रहे तो लोग दोषी लोग जो हैं, जो लोग इस मामले में दोषी हैं, छात्रों के साथ खिलवाड़ करने में जिनका हाथ है, वे सब बच जाएंगे और नेता लोग आपस में लड़ते रह जाएंगे। इसलिए ज़रूरी है कि कानून का सख्ती से और सकारात्मक तरीके से उसका पालन होना चाहिए, ताकि कोई दोषी या व्यक्ति बचे नहीं।
ठीक है तनुज जी, क्योंकि आ, आ, दोषी कोई भी हो बचना नहीं चाहिए, और ये बात शरद सर ने बिल्कुल सही कही है कि जो माफिया जो प, प, पनपते हैं, फलते फूलते हैं, वो बिना सियासी संरक्षण के नहीं होता है जाहिर तौर पर।
जी जी अपर्णा
लेकिन एक और सवाल मेरा ये है कि नर्सिंग घोटाला जो MP में हुआ है उसको लेकर भी आपको जानकारी होगी कि जो सीबीआई की टीम बनाई गई उसने हाईकोर्ट को ही अपनी इंक्वायरी रिपोर्ट में मैनिपुलेट करने की कोशिश की।
जी।
उन तमाम जो संस्थान हैं उन्हें सूटेबल बताया गया, सूटेबल थे ही नहीं। तो ऐसे में ये जो नया कानून बन जाएगा उसका इंप्लीमेंटेशन किस तरह से होगा, ये कैसे इंश्योर किया जाएगा?
देखिए, इस कानून के अंदर जो अभी हम राष्ट्र लेवल पे जो अभी कानून बना है, उस कानून के महत्वपूर्ण अगर हम बिंदु समझते हैं तो उसके अंदर यही है, ऐसे जो भी लोग जो Paper Leak कराते हैं, पेपर की कोई इंफॉर्मेशन डिस्क्लोज करते हैं, सेंटर चेंजेस करते हैं, या कोई जो एक गाइडलाइन है इन कमीशंस की, जो इन एजेंसीज की एग्जामिनेशंस की गाइडलाइंस है उनका पालन नहीं करते, इवन कोई फेक एनरोलमेंट, फेक स्टूडेंट या अन्य कोई वेबसाइट का निर्माण करना, इस तरह की कोई भी चीज़ें हैं तो उसमें देखिए तीन साल से पाँच साल की सजा का प्रावधान और दस लाख रुपए तक के जुर्माने का प्रावधान इस कानून में राष्ट्रीय स्तर पे जो अभी बना उसमें है। मुझे लगता है निश्चित रूप से जब राज्य सरकार बनाएगी उसमें भी रहेगा। और जो एक करोड़ रुपए के जुर्माने की आप लोग बात कर रहे हैं वो इस तरीके से है, अगर कोई जो जहां पर सेंटर, सेंटर या जो कोई एजेंसी है जो एग्जाम्स कराती है, अगर वो दोनों कहीं इन्वॉल्व होती हैं इस तरीके की किसी भी कांड में, चाहे Paper Leak जैसे कोई भी कांड के अंदर, तो निश्चित रूप से उन एजेंसी तक पर एक करोड़ रुपए तक का जुर्माने का प्रावधान इस कानून के अंतर्गत रखा गया है। जी, तो मुझे लगता है कि इतना जब महंगा जुर्माना रहेगा, इतनी सख्ती से कानून।
जो राष्ट्रीय कानून की अगर बात करें तनुज जी, आपसे समझना चाहूँगी, जो राष्ट्रीय कानून की आपने यहाँ पर रेफरेंस दिया है उसके अंदर क्या आ, जो नीचे निचले स्तर पर ही जो Paper Leak कर रहे हैं या पूरा जो एक नेक्सस काम कर रहा है उसके जरिए बड़े नाम तक पहुँचने का भी प्रावधान है, उनके लिए भी कुछ कैटेगराइज किया गया है या सभी को एक ही दायरे में रख रखकर बात की गई है?
जी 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 बिल्कुल अपर्णा, देखिए
जी।
नहीं, इसको सभी को एक ही दायरे में रखा है। देखिए, बड़ा छोटा कुछ नहीं होता है, चाहे कितना भी छोटे स्तर पे या कितना भी बड़े स्तर पे शिक्षा माफिया हो, अगर वो इस तरीके का कोई कांड कर रहा है, छात्रों के भविष्य के साथ खिलवाड़ कर रहा है, तो कानून की नज़र में सभी एक समान गुनहगार होते हैं। सबसे पहले अभी तक जो कानून थे इस देश के अंदर वो इतने सख्त नहीं थे, उनमें बहुत कम सजा और बहुत नॉमिनल जुर्माने का प्रावधान था।
हाँ।
लेकिन पहली बार ये जो कानून जो आया है अभी जो सेंट्रल में लागू हुआ है, इसके अंदर जो पांच एजेंसीज की एग्जामिनेशन है उसके अंदर जो जुर्माने का प्रावधान है वो भी दस लाख रुपए तक का है, पाँच साल तक की कड़ी सजा का प्रावधान है। तो निश्चित रूप से ये जब इस तरीके से इंप्लीमेंट होगा तो मुझे लगता है कि, और जैसे जब प्रदेश में भी सरकार इसको कानून, प्रदेश सरकार जब इसको कानून के रूप में लागू करेगी तो ये सारे प्रावधान मुझे लगता है कि इसके अंदर भी होंगे, मेरा ऐसा मानना है। और साथ ही साथ आपको मैं बताऊं, जो सेंटर और जो एग्जामिनेशन एजेंसी इसमें इन्वॉल्व रहेगी वो सेंटर को भी चार साल तक के लिए सस्पेंड करने का इस कानून के अंदर प्रावधान है। जी अपर्णा।
हम्म। विवेक त्रिपाठी जी, नेता प्रतिपक्ष की तो भूमिका महत्वपूर्ण है कानून को अमली जामा पहनाने में, और, और अभी तो ड्राफ्ट ही भेजा गया है, तो ऐसे में पहले से ही कांग्रेस के सवाल, क्या किस चीज से कांग्रेस घबरा रही है? बीजेपी भी ये पूछ रही है कि आखिरकार वजह क्या है, किस बात का खौफ है? कहीं ये तो नहीं कि कुछ ऐसे नाम भी बेनकाब हो जाए जिनके तार कहीं और मिलते हो।
देखिए, भाजपा कह रही कि कांग्रेस घबरा रही है, आप कानून ऐसा बनाइए जिससे शिक्षा माफिया घबराए। दूसरी बात, आपने ड्राफ्टिंग करने से पहले विधायक दल के साथ में उस पर चर्चा की जा सकती थी, सभी दलों के नेताओं को बुला के उस पर चर्चा की जा सकती थी। कानून से परेशानी नहीं है, कानून का पालन कौन कराएगा ये सबसे बड़ी परेशानी है। संदेह के घेरे में भाजपा हमेशा इसलिए रहती है क्योंकि वो अपने दोहरे चरित्र को उजागर कर बैठती है। एनटीए ने नीट की परीक्षा में धांधली की, आज तारीख तक प्रदीप जोशी जी को बुला के जहमत नहीं उठाई जांच एजेंसियों ने कि उनसे पूछताछ कर ले। मध्य प्रदेश में चिकित्सा शिक्षा विभाग में एसीएस होते हैं, पीएस होते हैं, कमिश्नर होते हैं, एक ही मंत्री होते हैं। चिकित्सा शिक्षा विभाग का एक ही यूनिवर्सिटी होती है, मेडिकल यूनिवर्सिटी, एक ही नर्सिंग काउंसिल होती है। आप कहते हैं कि मंत्री जी व्यस्त होंगे, अधिकारी व्यस्त होंगे, फाइलों पे साइन करते टाइम देखा नहीं होगा। आपके पास में एक ही विश्वविद्यालय था, एक ही नर्सिंग काउंसिल था, जिसने छह सौ अट्ठावन कॉलेज पूरे मध्य प्रदेश में खोल दिए। क्या उसमें एक स्टाफ नर्स को आपने नर्सिंग काउंसिल का रजिस्टर बनाने से पहले जहमत नहीं उठाई जानने की क्या ये एलिजिबल है कि नहीं है? बाद में आप उन पे पूरा दोष दोषारोपण करते हुए जब उन पे कार्रवाई करते हैं तो वो बयान देती है कि हमें उच्च अधिकारियों ने मना किया था इंस्पेक्शन करने से। आज तक उनके बयान को रिकॉर्ड में लेके उस पर जांच क्यों नहीं की गई?
हम्म।
उन्हीं का बयान था ना, मीडिया के माध्यम से हम सभी ने देखा। एक मंत्री, एक एसीएस, एक पीएस, एक कमिश्नर मिलके एक विश्वविद्यालय नहीं संभाल पाए, जिसकी नाक के नीचे एक बार में दो 19 कॉलेजों को मान्यता दी गई बगैर ये जांचे कि उनके पास बिल्डिंग है, फैकल्टी है, लैब है कि नहीं है। उसका दूरगामी परिणाम ये है कि ऐसे लोग जब पैसा देके डिग्री खरीद लेंगे, ये जाएंगे आगे चल के स्वास्थ्य व्यवस्थाओं में, तो ये कहीं ना कहीं पैसा अर्जन करने के लिए स्वास्थ्य में, स्वास्थ्य की सेवाएं देने की जगह पैसा अर्जन को अपना उद्देश्य समझेंगे, तो कहीं ना कहीं ये शिक्षा व्यवस्था को भी दूषित कर रहा है और देश की स्वास्थ्य व्यवस्था को भी दूषित कर रहा है। इसके दूरगामी परिणाम बिल्कुल भी ठीक नहीं है, ये बहुत ही खतरनाक है समाज के लिए, क्योंकि ये नौसिखिए डॉक्टर या नर्स बन जाएंगे तो ये कहीं
ठीक है सुरेंद्र जी जवाब दीजिए।
देखिए अपर्णा जी, अगर कोई कार्रवाई हुई है तो भारतीय जनता पार्टी की सरकार में ही हुई है। कहीं अगर कोई विसंगति हुई है, गलती हुई है तो उसके खिलाफ अगर कार्रवाई किसी ने की है तो भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने की है। पंद्रह महीने मध्य प्रदेश में कांग्रेस की सरकार रही, तब कांग्रेस ने कोई कार्रवाई की क्या?
गलती भी तो आप ही के कार्यकाल में हुई है।
आप ही की सरकार में राजस्थान के शिक्षा मंत्री राधेश्याम डोटासरा के परिवार के तीन तीन लोग सिलेक्ट हुए, आरोप लगे, आपने कोई कार्रवाई की क्या? भूपेश बघेल पर छत्तीसगढ़ में आरोप लगे, आपने कोई कार्रवाई की क्या? ये भारतीय जनता पार्टी की सरकार है, जो गलती करेगा उसके खिलाफ कार्रवाई होगी, दोषी कोई भी हो बख्शा नहीं जाएगा, छोड़ा नहीं जाएगा।
आप जांच करा लीजिए ना।
हम्म कार्रवाई तो की है ना उनकी सरकार ने, गलती हुई तो क्या गलती हुई, लेकिन कार्रवाई भी हुई विवेक जी।
भाजपा की सरकार माने तो कि कोई गलती हुई है, भाजपा की सरकार तो पर्दा डालने पे उतारू है। देखिए, कार्रवाई हुई है दिखाने के लिए, छोटी मछलियों को निशाना बनाया जा रहा है। मैं फिर आरोप लगाता हूं, नर्सिंग काउंसिल में स्टाफ नर्स को आप रजिस्टर बना के बैठा रहे हैं, उनकी क्वालिफिकेशन नहीं है, वो एलिजिबल नहीं है। क्या लेन देन, क्या सेटिंग आपकी हुई थी? आपकी नाक के नीचे कागजों में कॉलेज खोले जा रहे थे, आप उसमें क्या इंस्पेक्शन करने जा रहे थे? इंस्पेक्शन की फर्जी रिपोर्टें प्रस्तुत की जा रही थी। यहाँ तो आप अंदाजा लगाइए, माननीय न्यायालय तक को यहाँ पे गुमराह करने का प्रयास किया गया, ऐसे कॉलेजों को सूटेबल बता दिया गया जो कि जमीनी रूप से कहीं थे ही नहीं।
नहीं, लेकिन ठीक है, नर्सिंग कॉलेज घोटाला का मामला है ना वो वो उसमें भी उसमें भी अब तो आगे कार्रवाई हो रही है, लेकिन यहाँ जो नया कानून बनाया जा रहा है,
आप उसका आप उसका देखिए, जिस तरीके से व्यापम में व्यापम में व्यापम में परीक्षा जो होती थी, प्रतियोगी परीक्षाएं होती थी, जब उसमें धांधली होने लगी, हमने उसकी शिकायत करी। व्यापम में भाजपा के नेता मानते ही नहीं थे कि कोई शिकायत किसी तरीके की कोई धांधली हो रही है। माननीय पूर्व मुख्यमंत्री महोदय जी ने विधानसभा में स्वीकारा, जब सीबीआई की जांच हुई तो भाजपा ने बहुत बड़ी कार्रवाई करते हुए व्यापम का नाम बदल दिया। तो नाम बदल देने से क्या भ्रष्टाचार रुक गया? निरंतर परीक्षाओं में धांधली हो रही है।
नहीं तो
मध्य प्रदेश में शिक्षा माफिया पूरे शिक्षा व्यवस्था को चला रहा है।
तभी तो आगे धांधलियों को रोकने के लिए तो यहाँ पर सख्त पनिशमेंट की बात कही जा रही है ना, कड़ी सजा की बात तभी तो कही जा रही है ना।
नहीं, देखिए, पनिशमेंट की बात की जा रही है। देखिए, मैं आपको एक बात कहता हूं, अभी स्कूली शिक्षा विभाग में स्कूल में स्कूलों में शिक्षा में किताबें बेची जा रही थी, ड्रेस बेची जा रही थी।
अरे उसके लिए कानून तैयार हो रहा है ना विवेक जी।
कार्रवाई के रूप में दो लाख रुपए का जुर्माना भोपाल में हुआ, वो दो लाख रुपए की वसूली हो गई क्या? अभी विगत दिवस हमने देखा है, शिक्षा विभाग ने जुर्माना लगाया था, स्कूल ने जुर्माना भरना जरूरी नहीं समझा।
ठीक है शर्मा जी,
आप दो लाख का जुर्माना नहीं वसूल पा रहे, एक करोड़ की आप बात कर रहे हैं।
शर्मा जी सख्त कानून क्या ऊंची दुकान फीका पकवान साबित होगा क्या? यहाँ पर लगातार आरोपों की बौछार किए जा रहे हैं विवेक त्रिपाठी जी।
नहीं, निश्चित तौर पर ऊंची दुकान फीका पकवान होगा, ऊंची दुकान का तीखा निशान होगा। अरे तो हमारी सरकार है जो कानून लाती कार्रवाई करती है। मैं पूछना चाहता हूँ, नकल विरोधी कानून जो केंद्र सरकार लाई है, कांग्रेस की सरकारों में क्यों नहीं आया?
आपकी सरकार में ही कानून कानूनों की धज्जियां उड़ाई जा रही है साहब,
तो हमारी सरकार कानून लाती है, कानून बनाती है, कार्रवाई करती है। कांग्रेस की सरकार ने उस कानून के बारे में विचार ही नहीं किया।
आप ही की सरकार में कानून की धज्जियां उड़ाई जा रही है।
मैं पूछना चाहता हूं ना, मैंने फिर पूछ रहा हूं, राधेश्याम डोटासरा पर क्या कार्रवाई हुई, भूपेश बघेल पर क्या कार्रवाई हुई?
अरे हम तो विचार करने के लिए तैयार है, आप संवाद तो करें, आप संवाद ही नहीं कर रहे, आप संवाद तो करिए।
हमारे यहाँ तो विधायक और मंत्री तक अगर जरूरत पड़ी तो उनके खिलाफ भी कार्रवाई हुई है।
अरे अब तो आपकी सरकार है, आपकी सरकार है, आप कर दीजिए, हमसे नहीं हुई आप कर दीजिए।
आपकी सरकार केवल केवल बरगलाने का काम आप करते हैं, भ्रम फैलाने का काम करते हैं। मैं News18 के माध्यम से आपसे पूछना चाहता हूं, मैं नेता प्रतिपक्ष से पूछना चाहता हूं, अच्छा कठोर कानून लाने के लिए
आपको आपको राजस्थान में घोटाला दिखता है, आपकी सरकार है,
ठीक है,
कांग्रेस के
चुनौती देता हूं, पांच
समय
सुझाव क्या हैं?
साल है
इतना ही था, सवालों
आप इस
अभी आपके पास में,
की बात
प्रकार के नियम चाहते हैं?
पांच साल में कितने लोगों
नहीं है, बात
आप, आप सुझाव
पे कार्रवाई करते हैं
छात्रों की है,
दीजिए,
बताइएगा।
छात्रों के भविष्य की है और संवाद की बात यहाँ पर विपक्ष कर रहा है, लेकिन सरकार कह रही है कि हमने तो आगे कदम बढ़ा दिया है।
कानून हम बनाएंगे, कार्रवाई हम करेंगे।
धन्यवाद आप सभी का मध्य प्रदेश की Maha Debate में शामिल होने के लिए। सरकार की ओर से नए कानून की बात कही जा रही है, ड्राफ्ट तैयार है और अब जल्द ही कानून को अमली जामा पहनाया जाएगा और उसके बाद ये कहा जा रहा है, सरकार की तरफ दावा है कि न सिर्फ छोटी मछलियां बल्कि बड़े मगरमच्छ भी नकेल उन पर कसी जाएगी, लेकिन विपक्ष सरकार की नीयत पर सवाल खड़े कर रहा है। मध्य प्रदेश की Maha Debate में इतना ही, खबरें लगातार जारी है, जुड़े रहिए।